33 का इनका परचेजिंग प्राइस है। मिस्टर Kyal, देखा जाए तो जो नतीजे रहे हैं वहां पर मार्जिन फैक्टर एक ऐसा रहा है जो कि डेफिनेटली एक कंसर्निंग फैक्टर रहा है और उसके बाद जोरदार गिरावट भी शेयर में देखने को मिली और आज भी नेगेटिव बायस के साथ ये शेयर ट्रेड होते हुए नजर आ रहा है। 289 पर आ चुका है, इनके खरीद भाव से भी काफी नीचे है। किस तरीके से स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए?
मॉर्निंग साक्षी, देखिए जो ओवरऑल ट्रेंड TVS Motors का है वो काफी टाइम से ऊपर का बना हुआ था। एक आउट परफॉर्मिंग स्टॉक है, 52 वीक हाई बनाया था। हाल में रिजल्ट्स जो आए वो अच्छे नहीं आए और उसी दिन हमने देखा करीबन 10% के फॉल आया था इस स्टॉक में। राय यही होगी कि इन्हें इनका टाइम होराइजन एटलीस्ट एक साल के हिसाब से रखना होगा और एक स्टॉप लॉस के साथ काम करना होगा जो कि करीबन 260 के आसपास का है। वो लेवल जब तक इंटैक्ट है ट्रेंड मेरे ख्याल से वापस से ऊपर की तरफ जा सकता है। बने रहिए स्टॉक में, 260 का एक स्टॉप लगा के रखिए और ऊपर में करीबन 330 340 का लेवल वापस से देखा जा सकता है।
जी, अगला सवाल है अनुराधा का।
CESC पर इनका सवाल है, 600 शेयर्स इनके पास है और 454 का परचेजिंग प्राइस है। 525 के आसपास अभी चल रहा है, अच्छे प्रॉफिट्स में बैठे हुए हैं। मिस्टर Kyal, क्या करना चाहिए?
देखिए साक्षी, CESC में काफी अच्छा रुझान देखा गया था, करीबन एक लो बना था फरवरी के महीने में, उसके बाद से ही ये स्टॉक ऊपर की ओर चल रहा है, एक हायर हाई हायर लो का पैटर्न बनाते हुए, तो इसमें डेफिनेटली बने रहना चाहिए इन्हें। इसमें एक जो स्टॉप लॉस लगा के रखना होगा करीबन 500 का लगा के रखना होगा और ऊपर में जो टारगेट ये देख सकते हैं करीबन 570 का लेवल है जहां पर ये स्टॉक जाकर एक बार रुक सकता है, तो वहां पर एक पार्शियल प्रॉफिट बुक करने की राय होगी।
जी, अगली क्वेरी है हमारी
चंडीगढ़ का और ये जानना चाहते हैं Suzlon Energy के बारे में। 100 शेयर्स है इनके पास और 25 का इनका परचेजिंग प्राइस है। नुकसान में तो है मिस्टर Kyal, लेकिन क्या 14-15 रुपए के लेवल्स पे जहां पर अभी करंट ट्रेड कर रहा है, एवरेजिंग की सलाह बनती है?
देखिए साक्षी, जैसे कि पहले भी हमने बताया सुजलॉन में कोई मोमेंटम नहीं बन पाया। ये स्टॉक काफी टाइम से एक डाउन ट्रेंड में है और जो भी पुल बैक आता है वो टेम्पररी होता है। हमने देखा था ये स्टॉक में कोई पुल बैक आया था करीबन 26-27 रुपए तक, उसके बाद फिर से गिरकर ये 13-14 के आसपास आ गया। तो राय यही होगी कि इसमें से जो भी अगर पुल बैक इन्हें मिलता है तो एग्जिट कर जाइए, इससे ज्यादा बेहतर स्टॉक जो होंगे उसमें निवेश करना चाहिए, लार्ज कैप स्पेस में बने रहना चाहिए, इस स्टॉक से एक बार बाहर आ जाना चाहिए।
एग्जिट करने की सलाह है सुजलॉन से।
सवाल लेते हैं रविंदर का, ये सवाल है जम्मू एंड कश्मीर पर और दीवान हाउसिंग पर ये जानना चाहते हैं। 90 शेयर्स है इनके पास और 199.8 का इनका परचेजिंग प्राइस है। मिस्टर Kyal, दीवान हाउसिंग पर आपकी क्या राय होगी?
देखिए दीवान हाउसिंग का ओवरऑल अगर परफॉर्मेंस देखा जाए तो थोड़ा ऊपर आते हुए नजर आ सकता है। इस स्टॉक में एक ब्रेकआउट आने की गुंजाइश है, तो राय यही होगी कि यहाँ पर ये बने रह सकते हैं। एक स्टॉप लॉस जो इन्हें लगा के रखना होगा करीबन 180 का एक स्टॉप लगा के रखना होगा। रियल एस्टेट स्पेस में कुछ हलचल होते हुए नजर आई है, तो 180 के स्टॉप के साथ में ये बने रह सकते हैं इस स्टॉक के अंदर।
जी चलिए अब बात करते हैं नतीजों से उम्मीद की, यानी
ये दीपक का सवाल है और ये जानना चाहते हैं एचसीएल टेक्नोलॉजीज के बारे में। 45 शेयर्स है इनके पास और 849 का इनका परचेजिंग प्राइस है। आशीष, मिस्टर क्याल, क्या सलाह होगी आपकी एचसीएल टेक्नोलॉजीज में? फिलहाल 729.50 के आसपास ट्रेड कर रहा है और काफी नुकसान इनको यहाँ पर हो चुका है। क्या आपको यहाँ से रिकवरी की उम्मीद लगा सकते हैं ये लोग?
हाँ देखिए साक्षी, एचसीएल टेक का एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो सपोर्ट था वो आठ सौ रुपए के आसपास का था। वो लेवल ब्रेक होने के बाद में काफी स्ट्रांग मोमेंटम नीचे के ओर चलता हुआ नजर आया। तो फिलहाल राय यही होगी कि ये होल्ड कर सकते हैं, यहाँ से एक पुल बैक देखी जा सकती है जो वापस से वो लेवल को रिटेस्ट करने आ सकती है, तो होल्ड कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा उम्मीद ना रखें इस स्टॉक से। आठ सौ रुपए के आसपास अगर आता है तो वहां पर एग्जिट करने की राय होगी।
जी चलिए इस बीच एक बार टीटीएमएल के शेयर
भी इंफ्रा पर सवाल, 300 शेयर्स है इनके पास और इनका जो परचेजिंग प्राइस है 215 का है। मिस्टर क्याल, इसी के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है 213 पर, पर काफी वोलेटाइल मूवमेंट हमने देखा है बीते तीन या छह महीनों में अगर आप देखें। आगे जाते हुए क्या अपसाइड यहाँ पर उम्मीद कर रहे हैं आप?
हाँ देखिए साक्षी, ये जो वोलेटाइल मूवमेंट है ये एक्चुअली 2014 है, ये एक्चुअली दो देखेंगे तो ये नब्बे रुपए के रेंज में करीबन अभी दो साल होने आए और उसी में ट्रेड हो रहा है, तो ज्यादा उम्मीद नहीं रख सकते क्योंकि अनलेस एक ब्रेकआउट आए, या तो ये स्टॉक में नीचे करीबन 200 का लेवल आंकड़ा ब्रेक होगा तो नीचे का ट्रेंड बनेगा, या ऊपर में जब तक 280 का लेवल ब्रेक नहीं होता रेजिस्टेंस की तरह वो एक्ट करेगा। तो राय यही होगी कि यहाँ से एक पुल बैक ऊपर में करीबन 250 तक अगर आता है तो वहां पर ये एग्जिट करने की राय होगी, और नीचे में एक स्टॉप जो लगा के रखना बहुत इंपॉर्टेंट है जो वो करीबन 200 के आसपास का है।
जी चलिए
कंपनी पर इनका सवाल है और हजार शेयर्स इनके पास है, 76.35 का इनका परचेजिंग प्राइस है। मिस्टर क्याल, आपसे जानना चाहेंगे टिन प्लेट पर आपको सिनेरियो किस तरीके का लगता है? दस रुपए के आसपास का इनको नुकसान हो रहा है, लेकिन आगे जाते हुए क्या मूव एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर?
हाँ देखिए साक्षी, ये जो गिरावट आई थी ये पिछले थोड़े दिनों में काफी स्टीप फॉल आया था, जहां की मैं देख रहा हूँ चार्ट पे। इस स्टॉक में एक पिवॉट लो जो बना था वो करीबन 57 के आसपास बना था, उसके बाद ये चलते हुए 76 तक गया और वहीं से वापस से गिरावट आई है। तो एक पॉसिबिलिटी है कि अभी ये थोड़ा रेंज में रहेगा, एक डायरेक्शन फाइंड करने के लिए थोड़ा कंसोलिडेशन कर सकता है। तो यहाँ से अगर जो भी ऊपर में पुल बैक आता है, जो गैप फिल करने की कोशिश करता है करीबन 72 73 के आसपास, तो वहां पर ये एग्जिट कर सकते हैं। फिलहाल एक बार होल्ड कर सकते हैं और नीचे में स्टॉप लॉस जो इन्हें लगा के रखना होगा वो सिक्सटी टू रुपीज का लगा के रखना होगा। अगर उसके नीचे स्टॉक जाता है तो एग्जिट कर जाए।
अगला सवाल है रोहन का। आशीष वोकहार्ट में 973 के लेवल पर अभी ट्रेड कर रहा है, इनका खरीद भाव एक हजार छियासठ का है, ऊपरी स्तरों पर इनफैक्ट उन्होंने लिया है वोकहार्ट, क्या करें?
Ashish Kyal?
हाँ जी, देखिए वोकहार्ट में यहाँ पर एक पुल बैक देखा गया था करीबन सात सौ रुपए के आसपास से ऊपर में एक हज़ार पचास का एक हाई बनाया था। वहां पर ये पुल बैक थोड़ा ओवरलैपिंग स्ट्रक्चर में, तो पॉसिबिलिटी है कि एक टेम्परेरी पुल बैक हो और यहाँ से फिर से स्टॉक निचले के स्तर पर जा सकता है। तो इन्हें कॉशियस रहना चाहिए और एक स्टॉप जो लगा के रखना होगा करीबन नौ सौ का लगा के रखना होगा। अगर वो लेवल ब्रेक होता है तो फिर से सात सौ का लेवल रिटेस्ट कर सकता है। तो फिलहाल होल्ड करके रखिए नौ सौ के स्टॉप लॉस के साथ में।
ऑल राइट, होल्ड करने की यहाँ पर आपको सलाह दी गई है। स्टॉप लॉस आपको 900 का यहाँ पर मेंटेन करना होगा। अगला सवाल लेते हैं उत्तर प्रदेश से मनोज का ये सवाल है, उजास एनर्जी पर जानना चाहते हैं। 500 shares is what he holds और 21.5 का इनका परचेजिंग प्राइस है। 22.75 पर अभी ट्रेड कर रहा है, बहुत खास प्रॉफिट भी नहीं मिल रहा है इनको, लेकिन क्वांटिटी 500 शेयर्स की है। मिस्टर क्याल, क्या सलाह होगी उजास एनर्जी पर?
देखिए साक्षी, उजास एनर्जी में आ, दो हज़ार सोलह से ही एक खराब दौर देखा गया है। इसने करीबन इकतीस का हाई बनाया था, अभी करीबन बाईस के आसपास चल रहा है। तो फिलहाल इन्हें मेरे ख्याल से जो भी पुल बैक ऊपर में आता है करीबन चौबीस पच्चीस के आसपास, वहां पर एक बार एग्जिट करने की राय होगी। फिलहाल नीचे में जो सपोर्ट निकल के आता है वो स्टॉक का साढ़े इक्कीस का है, अगर उसके नीचे क्लोज हो जाता है तो डेफिनेटली ये स्टॉक के बाहर आ जाना चाहिए इन्हें।
तो फिलहाल अगर 24-25 के लेवल्स मिलते हैं इस शेयर में तो एग्जिट करने की सलाह है उजास एनर्जी से। अगला सवाल ले लेते हैं और ये क्वेरी हमें भेजी है अर्जुन ने राजस्थान से टेक्नो इलेक्ट्रिक पर। 300 शेयर है इनके पास टेक्नो इलेक्ट्रिक के और जो परचेजिंग प्राइस है वो है पाँच सौ पच्चीस रुपए का। स्टॉक अभी 533 पर ट्रेड कर रहा है। इनके खरीद भाव से तो ऊपर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा प्रॉफिट इनको हो रहा है। क्या करना चाहिए मिस्टर क्याल?
देखिए दीपाली, दी ओवरऑल ट्रेंड जो है इस स्टॉक में फिर भी पॉजिटिव है, एक पॉजिटिव रुझान भी देखा गया है। तो राय यही होगी कि इस स्टॉक में ये फिलहाल बने रह सकते हैं। एक स्टॉप लॉस के साथ काम करना चाहिए, इनकेस रिवर्सल आता है तो एटलीस्ट ये लॉस ना करे, तो एक पाँच सौ का स्टॉप लगा के ये रख सकते हैं। ऊपर में पाँच सौ अस्सी का लेवल है जहां ये पार्शियल प्रॉफिट बुक किया जा सकता है।
जी बिल्कुल, चलिए आगे बढ़ेंगे और पंजाब से अगला सवाल लेते हैं। लवदीप का ये सवाल है, भारती एयरटेल पर जाना चाहते हैं। 50 shares is what he holds और इनके पास 373 के परचेजिंग प्राइस के साथ होल्ड कर रहे हैं। 355 पे आ चुका है, नुकसान इनको हो रहा है अभी, लेकिन जिस तरीके से अभी दीपाली भी बता रही थी मिस्टर क्याल कि आज पूरे ही टेलीकॉम स्पेस पे एक वीकनेस हावी है और लगातार आफ्टर the results हमने देखा है आइडिया और भारती एयरटेल में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आई है। पूरे ही स्पेस में से कौन सी शेयर्स हैं जहां पर आप अभी ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं और भारती एयरटेल पर क्या सलाह देंगे इनको?
देखिए, अगर पूरे टेलीकॉम स्पेस में कंपेयर किया जाए साक्षी, आइडिया देखे या भारती एयरटेल या आरकॉम, इसमें से भारती एयरटेल मैं प्रीफर करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक हैवी वेट है और काफी स्टेबल स्टॉक है, वोलेटिलिटी इतनी नहीं है जितनी आपको आइडिया या आरकॉम में देखने मिलेगी। और दूसरी बात यह है कि ये स्टॉक ने काफी अच्छा एक पुल बैक दिखाया, दो सौ अस्सी पे एक लो बनाया था करीबन फरवरी में और वहां से एक अच्छा खासा पुल बैक देखा गया है। तो ये जो टेम्पररी करेक्शन नीचे में है वो शायद खत्म हो सकता है और फिर से ऊपर का दौर शुरू हो सकता है। तो भारती एयरटेल ही प्रीफर्ड रहेगा, इसमें ये बने रहिए। होराइजन इन्हें करीबन छह महीने से साल भर का एटलीस्ट रखना होगा।
यूसी अग्रवाल का सवाल है दिल्ली से एनआईटी लिमिटेड पर 500 शेयर है बयानवे रुपए के भाव पर, 79 पर ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, नुकसान हो रहा है। इनफैक्ट आशीष, बीते एक महीने में हमने देखा भी है कि वही आठ नौ रुपए की रेंज में ये स्टॉक घूम रहा है। अभी क्या करना चाहिए इनको?
देखिए दीपाली, ओवरऑल एनआईटी टेक्नोलॉजी एक काफी आउट परफॉर्मिंग स्टॉक था और जो भी आउट परफॉर्मिंग Stocks होता है उसमें भी एक करेक्शन का दौर देखा जा सकता है, जो कि हम अभी देख रहे हैं। लेकिन फिलहाल मेरे ख्याल से अगर इनका नजरिया लंबा है तो होल्ड कर सकते हैं। अगर शॉर्ट टर्म में ये ट्रेडिंग कर रहे हैं तो सेवेंटी सिक्स का एक स्टॉप रखना होगा। जैसे कि आपने बताया ये रेंज में है और क्लियरली 76 का एक सपोर्ट है, अगर वो ब्रेक करता है तो नीचे में करीबन फिर 69 के आसपास जा सकता है। तो आ, लंबी अवधि के लिए होल्ड करके रखिए, शॉर्ट टर्म के लिए 76 के स्टॉप के साथ में होल्ड करिए।
ठीक है, 76 के स्टॉक के साथ आपको होल्ड करने की यहाँ पर सलाह दी गई है। अगला सवाल भी लेते हैं, टेलीकॉम स्पेस से आइडिया सेलुलर पर सवाल है ये और उत्तर प्रदेश से शेखर पूछ रहे हैं। 4000 शेयर्स इनके पास, 123, 124 के लेवल्स पर इन्होंने खरीदारी की हुई और 114 के और लेवल्स पर अभी कामकाज भी कर रहा है। आशीष, अभी बात भी की हमने और आपने कहा भी कि पूरे स्पेस में से भारती एयरटेल आपको ज्यादा पसंद आता है और जिस तरीके से खबरें आ रही है आइडिया सेल्यूलर पर कि आगे जाते हुए इनको और 1.2 करोड़ डॉलर्स तक खर्च भी करने पड़ेंगे आगे जाते हुए स्पेक्ट्रम परचेजिंग पर, और आगे जाते हुए जो क्वार्टर्स आने, क्वार्टरली रिजल्ट्स आने हैं, मार्जिन्स पर भी कहीं ना कहीं इंपैक्ट होते हुए नजर आ सकता है। आइडिया सेलुलर पर इनको प्रिसाइसली क्या करना चाहिए? क्या इनको बाइट द बुलेट करना पड़ेगा और अपने लॉसेस को बुक करके निकलना पड़ेगा?
हाँ साक्षी, मेरे ख्याल से वो ही बेटर स्ट्रेटेजी आइडिया से निकल के भारती में चूज करना ज्यादा बेटर होगा। आइडिया ने एक करीबन टॉप बनाया था 200 के आसपास 2015 में, उसके बाद से देखें तो करीबन 50% करेक्शन हो चुका है और अभी तक जो भी पुल बैक आया है वो एक टेम्पररी अफेयर लग रहा है। तो इससे बेटर है कि आइडिया से निकल के ये भारती में निवेश करिए और थोड़े स्टैगर्ड फैशन में करना चाहिए, एक साथ में एक ही सेक्टर में निवेश नहीं करना चाहिए, बल्कि स्टैगर्ड फैशन में अक्रॉस द सेक्टर्स बने रहना चाहिए।
एक छोटे से ब्रेक का संक्षेप में मिस्टर क्याल क्या करें?
हिंडाल्को पर फिलहाल होल्ड करके रख सकते हैं। नीचे में जैसे कि बताया स्टॉप लॉस होगा करीबन 88 का, होल्ड करके चलना चाहिए इन्हें।
ऑलराइट, 88 का स्टॉप लॉस लगाइए और होल्ड करके चलिए। अगला सवाल महाराष्ट्र से ही है, शुभम पूछ रहे हैं, येस बैंक पर यह सवाल है। 300 शेयर्स हैं इनके पास और इनका परचेजिंग प्राइस है 906 का। मिस्टर क्याल, येस बैंक पर क्या सलाह होगी? 918 पर अभी चल रहा है, प्रॉफिट्स में है ये।
येस बैंक एक काफी आउट परफॉर्मिंग स्टॉक है ओवरऑल प्राइवेट बैंकिंग स्पेस में, होल्ड करने की राय होगी और जो स्टॉप इन्हें लगा के रखना होगा 890 का होगा, ऊपर में अगर 950 का लेवल दिखता है तो वहां पर ये पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं।
जी, अगला सवाल है एचओईसी पर बी राजन का महाराष्ट्र से 410 शेयर्स इनके पास, परचेजिंग प्राइस है फिफ्टी टू रुपीज का, क्या करें मिस्टर क्याल?
देखिए ये स्टॉक में राय यही होगी कि कोई भी पुल बैक इन्हें ऊपर में मिलता है तो वहां पर एग्जिट कर जाइए। वॉल्यूम्स थोड़े इरेटिक है तो यहाँ से पुल बैक इन्हें जो भी मिलता है दो से तीन परसेंट का वहां पर एग्जिट करने की राय होगी।
All right, sell on rise की स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए। अगला सवाल है उत्तर प्रदेश से ए के शर्मा का, एनएचपीसी पर जानना चाहते हैं। 800 शेयर्स हैं इनके पास और 23.50 पर इन्होंने खरीदारी की हुई है। दो तीन रुपए का नुकसान हो रहा है। मिस्टर क्याल, क्या करना चाहिए?
देखिए एनएचपीसी का ओवरऑल अगर ट्रेंड देखा जाए तो आ, काफी स्टीप फॉल एक आ, देखा गया है हाल में, तो यहाँ से अगर जो भी थोड़ा पुल बैक मिलता है ऊपर में आ, तो एग्जिट करने की राय होगी।
जी।
इनके कॉस्ट के आसपास आता है तो एग्जिट कर जाइए।
ज्ञानचंद का सवाल है पंजाब से अपोलो टायर्स पर 100 शेयर्स है, खरीद भाव एक सौ इकहत्तर का। संक्षेप में मिस्टर क्याल क्या करें?
अपोलो टायर पे बने रह सकते। एक पुल बैक देखा गया था 125 से करीबन 180 का, उसका एक टेम्पररी रिट्रेसमेंट अभी चलता हुआ नजर आ रहा है, तो यहाँ पर ऊपर जाने की गुंजाइश वापस से बनती है, तो बने रहिए इस स्टॉक के अंदर।
जी, बने रहने की यहाँ पर आपको सलाह दी गई है। अगला सवाल है छत्तीसगढ़ से उदय का, <clears throat> गोदावरी पावर पर जानना चाहते हैं। 500 shares is what he holds, 71.5 का परचेजिंग प्राइस के साथ, इसी के आसपास ट्रेड हो रहा है। मिस्टर क्याल, कैसे स्ट्रैटेजी बनाएं?
हाँ देखिए गोदावरी का ओवरऑल ट्रेंड काफी नीचे का है और काफी सालों से नीचे की ओर ही चल रहा है, तो राय यही होगी कि ये स्टॉक में जो भी पुल बैक इन्हें मिलता है तो एग्जिट कर जाइए। अगर कॉस्ट के पास ही है जैसा आप बता रहे तो इससे बाहर निकल के कोई बेहतरीन आउट परफॉर्मिंग स्टॉक है उसमें निवेश करना चाहिए।
जी। अगला सवाल है टेक महिंद्रा पर अनिल का औरंगाबाद से 490 शेयर्स है, खरीद भाव है 602 का, क्या करें आशीष?
देखिए टेक महिंद्रा एक काफी रेंज में चल रहा है, लेकिन एक बेहतरीन कंपनी है। आउट परफॉर्मेंस फिर से देखा जा सकता है, आईटी स्पेस में हलचल देखी जा सकती है, तो फिलहाल होल्ड करके रख सकते हैं। निवेश को करीबन छह से छह महीने से साल भर का नजरिया रखना होगा।
ऑल राइट, साल भर के नजरिए से बने रह सकते हैं इस शेयर पर। अगला सवाल है पुणे से विनोद का, ब्रूक्स लैब्स पर जानना चाहते हैं। 600 शेयर्स हैं इनके पास और उन्होंने खरीदारी की है 85 के लेवल्स पर, 80 के लेवल्स पर आ चुका है। क्या करना चाहिए मिस्टर क्याल?
यहाँ पर एक अच्छा पुल बैक देखा गया था 70 से लेके करीबन 98 के लेवल्स तक, उसके बाद एक साइडवेज एक्शन एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, तो फिलहाल होल्ड करके रख सकते हैं। नीचे में स्टॉप लॉस जो लगा के रखना हो करीबन 75 का लगा के रखना हो।
अगला सवाल है कैस्ट्रॉल पर अरविंद का गुजरात से 200 शेयर है, खरीद भाव है साढ़े चार सौ रुपए का, नतीजे में आने हैं कैस्ट्रॉल के, क्या करना चाहिए आशीष? नुकसान में है।
देखिए कैस्ट्रॉल में कोई बढ़त नहीं देखी गई है एक, लेकिन सपोर्ट के आसपास वापस आ गया तो 283 के स्टॉप के साथ में होल्ड करिए। वो लेवल ब्रेक हो जाता है तो सेलिंग प्रेशर इंटेंसिफाई हो सकता है। फिलहाल होल्ड करिए, 283 का एक स्टॉप रख के रखें।
ऑल राइट, 283 के स्टॉप लॉस के साथ बने रहने की सलाह। एसपी चौधरी का अगला सवाल है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर जानना चाहते हैं। 111 शेयर्स हैं इनके पास, 195.53 के लेवल्स पर खरीदारी की हुई है। क्या सलाह देंगे मिस्टर क्याल यहाँ?
पीएसयू बैंक्स में से स्टेट बैंक एक थोड़ा प्रॉमिसिंग स्ट्रक्चर बनाया है और यहाँ पर वापस से ऊपर का एक रुझान देखा जा सकता है। शॉर्ट टर्म में 200 का एक रेजिस्टेंस है तो बने रह सकते हैं। स्टॉप लॉस जो इन्हें लगा के रखना होगा करीबन 170 का लगा के रखना होगा और 200 का टारगेट ये देखा जा सकता है।
अगला सवाल है अभिषेक का महाराष्ट्र से पीसी ज्वेलर पर 80 शेयर्स हैं और जो खरीद भाव है 365 का है। मिस्टर क्याल, आपके कमेंट्स।
पीसी ज्वेलर्स पे ज्यादा उम्मीद नहीं रखी जा सकती क्योंकि काफी रेंज में चल रहा है बहुत टाइम से, एक ब्रेकआउट अवेटेड है तो ब्रेकआउट आएगा 380 के ऊपर कुछ मोमेंटम बनने के लिए। फिलहाल होल्ड कर सकते हैं ये, नीचे में स्टॉप 320 का रखना होगा।
जी जी चलिए।